इस गटना में जितने भी लोग हताहत हुए हैं, जो गायल हुए हैं, वो सभी के परिवारजनों के साथ मैं मेरी संदुवेदना व्यक्त करना चाहता हूँ और बड़े दूख के साथ आज मैं उनके प्रती अपार संवेदना के साथ इस अदन में खड़ा हुआ हूँ जैसा मैंने पहले कहा कि सरकार की ओर से जवाब स्री नित्यानंद राही देने वाले हैं, जब यहां पर एक गंटे की चर्चा आपने अनुमोदीत की, तब मुझे था कि आज का दिन साथ रादनिती से परे रहेगा, इस पर रादनिती टिका टिपणिया नहीं होगी। खेर उद्देश से या जानकारी के अभाव से कुछ टिपणिया भी हुई और कुछ सदन को पुरा देश देखता है, इसलिए देश के सामने कोई गलत फेमी नहीं हो जाए, इसलिए मैं स्पष्टता करने के लिए खड़ा हुआ। दो सार उपन हुआ या जानकारी के अभाव में, मुझे मालूम नहीं है, मगर मुझे स्पष्टता करने है मनने महोद है, आपके माध्यम से सदन से और सदन के माध्यम से पुरा देश को, अल्ली वर्निंग, अल्ली वर्निंग, अल्ली वर्निंग, अल्ली वर्निंग बोलते ही गए, अंगरेजी में जितने भी गंभीर प्रकार के सब्द है, अपने बासन में डाल कर इसको बताया गया, मैं सदन के सामने स्पष्टता करना चाहता हूँ 23 जुलाई को केरल सरकार को Early Warning भारस सरकार की और से देग गई गई थे 23 जुलाई को 7 दिन फेले फिर 24 गो गई फिर 25 गो गई 26 तारीक को मानिवर एक कहा गाया की 20 सेंटिमीटर से ज़्यादा बारसा होगी बारी बारसा होगी लैंड स्लाइड होने की संभावना है मड भी रश होकर आ सकता है और लोग इसके अंदर दब कर मर भी सकते हैं मैं कुछ कहना नहीं चाहता था मानिवर मगर भारत सरकार की अर्ली वर्निंग सिस्टिम पर सवाल किये गए इसलिए मैं कहता हूँ प्लीज लिसन अस प्लीज लिसन अस मत चिलाइए प्लीज रीड इट जो वर्निंग बेजा है उसको पढ़िये जरा और इस देश में कई राज्य सरकारे ऐसी हैं जिन्होंने इस प्रकार की वर्निंग का उप्योग करकर जीरो कैजूलिटी डिजास्टर मेनेजमेंट किया है मैं औरी सार राज्य सरकार के लिए भी उस वक्त हमारी नहीं थी नवीन बाबू की थी हमने साथ दिन पहले साइक्रोन का ऐलर्ट बेजा सिर्फ एक वक्ती मारा गया वो भी गलती से मारा गया गुजराज सरकार को हमने साइक्रोन का ऐलर्ट तीन दिन पहले बेजा एक पसू भी नहीं मरा साथ मगर मैं बड़ी विनम रता के साथ कहना चाहता हूं कि आप जो गिसे पिटे सब्द यहां लेकर आये हैं और डिमांड ही करते जा रहे हैं अल्ली वर्निंग सिस्टिम है भारत सरकार ने 14 के बाद अल्ली वर्निंग सिस्टिम के लिए 2000 करोर रूपया खर्च किया है और इसको साजा किया जाता है मानेवर साथ दिन पहले हर राज्य को सुचना बेजी जाती है और वो सुचना साइट पर सबके लिए भी उपलब्द मानिय सांसदों के लिए भी उपलब्द है मगर कुछ लोगों को है कि यहां की साइटे खुलते ही नहीं वीदेश की ही खुलते है तो अब वीदेश में तो इसकी अर्ली वर्निंग सिस्टीम आएगी नहीं हमारी साइट देखने पड़ी की मानेवर मानेवर वर्षा एक मीट आप सुनो बाई मैंने ज्यान से आपको सुना है इस तरह से नहीं चले गाए इस सदन है इससे bis could इससे नहीं वर्षा के लिए अर्ली वर्निंग सिस्टीम है इस तुफान के लिए है चक्रवाद के लिए है यहां तक बीजली के लिए भी अर्ली वर्निंग सिस्टीम है जो दस मीट पहले बेजली अक्सांस रिखांग के साथ कहां गिरेगी वो सिधा कलेक्टर को इन्फर्म करती। मगर इसका कोई जिक्रा नहीं करा है। मैं तो मानता हूँ जानकारी का अभाव होगा। जानकारी का अभाव है तो भी ठीक नहीं है और रादनीती है मनेवर तो बहुत लुख़त है। मनेवर कई सारे राज्यों ने इसका उप्योग भी किया है और परिणाम भी आ है। और इस अल्ली वर्निंग सिस्टिम के तहट मैं आज सदन को बताना चाहता हूँ। 23 तारिक को ही मेरे ही अनुमोधन से 9 NDRF की टीमे केरल के लिए लड़वाना हो गई थी कि वहाँ लेंड्सलाइड आ सकता है। भारत सरकार ने 9 NDRF की टीमें विमान से वहाँ भेजी। मैं पूछ सकता हूँ माने वर इतना मुझे पूछते हैं सारे लोग केरल सरकार ने क्या किया। अनि अनधिकृत लोग रह रहे थे नहीं रहे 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 थे मगर वलरेवल सिच्वेशन तो थी इनको सिप्ट किया गया क्या। क्यू नहीं किया गया कौन रोकता था और सिफ किया तो मरे कैसे ? सिफ पहले नहीं किया गया है बाद में किया गया जितना बोろگे उतना नुकसान होगा मैं बोलना नहीं चाहताओ परंतु जब आप आरोपात्मग तरीके से बात कें थे तो मैं सांति से हहां बैट कर सुन से कहना चाहता हूं कि अल्ली वर्निंग सिस्टिम नरेंद्र मोदी जी 2014 में प्रदान मंत्री बने 2016 से ये प्रोजेक्ट चालू हुआ और 23 तक दुनिया की सबसे आधूनिक अल्ली वर्निंग सिस्टिम कहीं पर है तो भारत में और इसका 7 दिन पहले साथ दिन पहले इसका अनुमान देने वाले चारही देशे उसमें से एक भारत है मगर उसको पढ़ना पढ़ता है डिमांड करने से कुछ नहीं होता मानेवर जो उन्होंने कहा कि वही डिजास्टर के पैसे रिलीज करने का राज्य के साथ पास अधिकार नहीं है वो गलत है मैं इसकी भी स्पष्टा करना करता हूँ क्योंकि सदन का रेकोर्ड साफ रहना चाहिए SDRF में 10% राज्य कोई भी राज्य अपने हिसाब से अपनी गाइडलाइन से इस्यू कर सकता है और 100% रासी भारत सरकार की जो गाइडलाइन इस्यू के किसी भी परमिसन की भारत सरकार की जरूरत नहीं है गाइडलाइन को सिर्फ फॉलो करना है मगर जो ये डिजास्टर के पैसे हैं और कोई हेड के अंदर तो खर्च नहीं हो सकते हमें इतना तो चेक एंड बैलेंस रखना पड़ेगा तो फिर भी 10% खर्च तो डिजास्टर के नाम से कुछ भी आप करें कोई नहीं पूता है 90% खर्च आप गाइडलाइन के हिसाब से डिजास्टर के लिए बारत सरकार की कोई परमिसन लेने की जरूरत नहीं और बंगाल का भी कहा मनेवर डिटेल स्टेटमेंट नित्यानन जी पड़ेगी मतलब मैं स्ट्रक्चर स्टेटमेंट नहीं दे रहा हूं सिर्फ पस्ताय कर रहा हूं मनेवर बंगाल का भी कहा हमने 6244 करोड रूपया 14-24 तक बंगाल के एप्रू किये हैं और जीस प्रकार से इनके खर्च का हिसाब आता है इस हिसाब से रिलीज होते हैं उसमें से 4619, 4619 करोड रूपया हमने रियंबर्स कर दिया है मगर वहाँ थोड़ा प्रॉब्लेम है हिसाब बेजने में अब वो तो मैं अच्छे से नहीं कर सकता है अब बंगाल नहीं करना पड़ेगा एकाउंट देना पड़ता है तो सरकार है कोई पोलिटिकल पार्टी नहीं है न सरकार के कुछ रूल्स होते है रेगूलेशन होते हैं अकाउंटिंग सिस्टीम होती है एजी का ओड़ीट होता है हम किसी को नहीं मानेंगे ते थोड़ी तकलिफ आएगी मगर दिरे दिरे आदत पड़ रही है इंप्रूमेंट आया है इसलिए बासट सो चवालिस में से 419 करोर रूपया इनका रिलीज हो चुका है और मैं फिर से कहना चाहता हूं मानेवर अर्ली वर्निंग सिस्टीम दी गई थी इसलिए 23 तारिक को हमने NDRF की 9 बटा लेने वहाँ पर हमने बेद दी थी और 3 कल रवाना करी है NDRF की बटा लेने उतरने से भी अलर्ट अगर हो जाते तो काफी कुछ बच जाता वगर मैं किसी पे दोसार उपन नहीं करना चाहता हूं यह समय है केरल की सरकार के साथ खड़ा रहने का केरल की जंता के साथ खड़ा रहने का और जोन लोग उनकी हानी हुए उनके साथ खड लाना चाहता हूं इरिस्पेक्ट्व पार्टी पॉलिटिक्स नरेंद्र मोधी सरकार